Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम लेकर के आए हैं Number Analogy के प्रश्न। ये प्रश्न जितने भी आज के वीडियो में रखे हुए हैं, एक बार पूरा देखिए वीडियो, सभी प्रश्न आपको पता लग जाएगा कितने लेवल के प्रश्न हैं, कितने बढ़िया प्रश्न हैं। पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, अगर मैं इस पहले प्रश्न को ही ले लूँ तो आप इस पहले ही प्रश्न को खुद से करके सॉल्व कर लीजिए, आपको पता लग जाएगा प्रश्न कितना बढ़िया है। आठ तेईस अड़तालीस क्वेश्चन मार्क। बहुत बच्चे करेंगे कि आठ से हमें तेईस बनाना है, तो आठ का मल्टीप्लाई तीन से कर देंगे कितना, चौबीस। चौबीस में से अगर आप एक घटा दें तो तेईस बन जाएगा। वही यहाँ पर कर दें भाई अड़तालीस है, पहली संख्या का मल्टीप्लाई मैंने तीन से किया तो यहाँ भी कर दूंगा भाई तीन से, ठीक है। अड़तालीस का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे कितना हो जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस का चार, कैरी का दो, तीन चौके बारह, कैरी का दो चौदह, एक सौ चौवालीस हो जाएगा। यहाँ पर एक घटाया तो मैं यहाँ पर भी एक घटा दूंगा, एक सौ चौवालीस में से एक घटा दूंगा, एक सौ तैंतालीस बचेगा और एक सौ तैंतालीस मेरा किसी भी ऑप्शन में नहीं है। तो ये तरीका तो नहीं लग रहा, कोई दूसरा तरीका होगा, लगाइए। अब एक बात याद कीजिए, मैं हर बार Number Analogy पढ़ाता हूँ तो हर बार एक ही बात कहता हूँ कि Number Analogy ऐसा चैप्टर है जो कभी ख़त्म नहीं होता, ठीक है। हमेशा यही बात कहता हूँ। बहुत से बच्चों के दिमाग में एक ही बात घुसी हुई है कि अठारह आठ से तेईस बनाना, आठ से तेईस बनाना, आठ से तेईस बनाना है। लेकिन मेरी दूसरी बात याद कीजिए, मैंने क्या बताया है, अगर इस आठ का रिलेशन इस संख्या से नहीं बने तो इससे भी बना सकते हैं, कहा है या नहीं कहा। अगर आपका पहली संख्या का रिलेशन दूसरी से ना बने तो पहली संख्या का रिलेशन आप तीसरी से बना सकते हैं। तो अगर आप आठ का रिलेशन अब अड़तालीस से बनाइए तो क्या बनेगा, आठ का रिलेशन अड़तालीस से बनेगा तो आप सीधे सीधे देखेंगे, अगर आपका आठ का मल्टीप्लाई छः से कर दें, आठ छः अड़तालीस होता है, मतलब मल्टीप्लाई छः दे रखा है। तो तेईस का रिलेशन भी यहाँ पर बना लीजिए भाई, इसका मल्टीप्लाई छः किया तो इसका भी मल्टीप्लाई छः कर लो, कितना हो जाएगा, छः त्रिक का अठारह का आठ, कैरी का वन, छः दूने बारह, कैरी का वन तेरह, एक सौ अड़तीस आया और एक सौ अड़तीस हाँ दे रखा भाई, बी ऑप्शन में एक सौ अड़तीस दे रखा है, ये सही हो गया। तो मेरी बात आपको याद आ गई होगी, कभी भी Number Analogy खत्म नहीं होता। दूसरी बात, अगर पहली संख्या का रिलेशन दूसरी से ना बने तो पहली संख्या का रिलेशन आप तीसरी से बना सकते हैं। क्लियर है दोस्तों सभी को प्रश्न। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका, यहाँ पर प्रश्न को आप देखेंगे सात से बयालीस हो रहा है। अब सात से बयालीस बनाइए, वही यहाँ पर बन जाएगा। अगर सात से बयालीस ना बने तो सात से नौ बना सकते हैं, ये बात मैंने आपको बताई है, क्लियर। तो सात से बयालीस बनाने के लिए आप कहेंगे भाई सात का मल्टीप्लाई छः से कर दो, सात छः बयालीस होता है भाई, बयालीस बिल्कुल सिंपल सी बात है, सात का मल्टीप्लाई छः से करेंगे बयालीस। अगर यहाँ पर भी मल्टीप्लाई छः से करूँगा नौ नौ छः के चौवन होता है, चौवन तो ऑप्शन में है ही नहीं।
भाई चौवन ऑप्शन में नहीं है। अगर मैं यहाँ छः से मल्टीप्लाई करूँ तो यहाँ भी छः से करूँगा, लेकिन छः से करूँगा तो चौवन होता है, चौवन ऑप्शन में नहीं है, तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। ध्यान से देखिए अब क्या गड़बड़ है। मैंने यहाँ पर छः से मल्टीप्लाई किया है, पहली संख्या मेरी सात है, सात का मल्टीप्लाई मैं छः से किया, मतलब सात से एक कम संख्या से। तो यहाँ पर भी पहली संख्या मेरी नौ है, तो नौ से एक कम संख्या से अगर मल्टीप्लाई करूँ तो आठ से करूँगा तो नौ अट्ठे बहत्तर होता है। बहत्तर दे रखा सी ऑप्शन में सही हो गया। एक ये तरीका सोचने का, एक दूसरा तरीका क्या होता है, सात से बयालीस, तो मैं क्या करूं, सात का स्क्वायर कर दूं, कितना होता है उनचास। सात का मैंने स्क्वायर किया तो सात को ही माइनस कर दूं तो उनचास में से सात को घटाऊंगा भाई बयालीस आ जाएगा। ठीक है, जिस संख्या का मैंने स्क्वायर किया उसी को घटा दिया। तो यहाँ मेरा नौ है, नौ का स्क्वायर करूँगा कितना इक्यासी, और नौ का स्क्वायर करूँगा तो नौ को ही घटा दूंगा तो इक्यासी में नौ जाएगा तब भी बहत्तर आएगा। अब ऐसे सोच के कर लो चाहे ऐसे कर लो, प्रश्न का आंसर तो वही आना है। खाली ऐसा नहीं है कि अलग अलग आ रहा हो जिससे कि कन्फ्यूजन हो जाए। तो प्रश्न का आंसर सेम आ रहा है, चाहे ऐसे कर लो चाहे ऐसे कर लो। मेरा तरीका दोनों बताने का है, दोनों बताऊंगा तभी आपकी समझ में आएगा। जो लग जाए एग्जाम में, जो जल्दी लग जाए, जो दिमाग में जल्दी आ जाए, फटाफट कर दीजिए प्रश्न। क्लियर है? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बयासी का रिलेशन छः से है तो छिहत्तर का रिलेशन यहाँ पर किस संख्या से होगा भाई? क्लियर है? बयासी का रिलेशन छः से है। ज़्यादा सोचने वाली बात इसमें नहीं है। क्यों नहीं है मैं आपको बता दूं। हमारे पास बयासी दे रखा है, बयासी का मतलब आठ और दो, क्या क्या दे रखा है, आठ और दो दे रखा है। अगर मैं इन दोनों का अंतर कर लूँ तो अगर मैं आठ में से दो घटा दूंगा तो छः बचेगा और मेरे पास छः है, छः ही तो चाहिए। वही मैं यहाँ पर करूँ कि पहली संख्या सात, दूसरी संख्या छः, यहाँ पर भी दोनों का अंतर कर दूँ तो सात में से छः घटा दूंगा भाई एक आएगा मेरा, एक दे रखा बी ऑप्शन में सही हो गया। अगर किसी के पास इस प्रश्न का कोई दूसरा मेथड है तो कमेंट करके बता देना, ठीक है, कमेंट करके ज़रूर बता देना, क्योंकि प्रश्न कोई भी हो इंपॉर्टेंट होता है और सभी को जानना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है अठारह है, पाँच है, बारह है, यहाँ पर क्या आएगा भाई? देखो इधर मैं क्या लिख रहा हूँ, ध्यान से देखिए, नाइन्टी परसेंट लिख रहा हूँ। नाइन्टी परसेंट बच्चे प्रश्न को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, इसको नाइन्टी परसेंट नहीं कर पाएंगे। और जो कर लें मुझसे पहले करके कमेंट बॉक्स में बता दें, सर मैंने आपसे पहले कर लिया। ऐसे कितने बच्चे हैं वो कमेंट कर दें मुझे कि सर हमने बिना देखे आपसे पहले कर लिया था इसका सही आंसर। और जो नहीं कर पा रहे कोई बात नहीं, हम आपको बता रहे हैं क्या तरीका लगेगा वो देख लीजिए। अठारह पाँच बारह क्वेश्चन मार्क, अठारह और पाँच का रिलेशन बनाइए। अब अठारह से पाँच में कैसे बनाऊं, घटा करके बनाऊं।
अगर मैं अठारह में से तेरह घटा दूंगा तो पाँच, तो बारह में से तो तेरह घटेगा नहीं भाई, तेरह जब यहाँ घटाया तो यहाँ भी घटाइए तो घटेगा नहीं, आंसर नहीं आएगा। अब देखिए जब आप अठारह से पाँच नहीं बना पाएँ तो आप पाँच से भी तो अठारह बना सकते हैं, रिलेशन तो इन दोनों में ही फाइंड करना है। अठारह से पाँच नहीं बना पा रहे तो पाँच से अठारह बना लीजिए। तो पाँच से अठारह कैसे बनाएंगे, पाँच है, पाँच का मल्टीप्लाई आप तीन से कर दें पंद्रह, और पंद्रह में अगर आप तीन जोड़ दें तो अठारह, पाँच त्रिक का पंद्रह होता है और पंद्रह में तीन जोड़ दें तो अठारह मिल जाएगा। दूसरी संख्या से पहली संख्या आपने बनाई, कैसे बनाई, जो दूसरी संख्या थी उसका मल्टीप्लाई तीन से किया, तीन को ही जोड़ा। अगर मैं यहाँ पर दूसरी संख्या चार ले लूँ, दूसरी संख्या मैं यहाँ पर चार ले लूँ तो मल्टीप्लाई तीन से करें प्लस तीन, तो वही यहाँ पर करेंगे मल्टीप्लाई तीन प्लस का तीन, तो चार त्रिक का बारह, बारह में तीन जोड़ दूंगा कितना आ रहा है भाई, पंद्रह आ रहा है। कितना आ रहा है, पंद्रह आ रहा है, जबकि आना कितना चाहिए बारह, क्योंकि पहली संख्या फाइंड कर रहे हैं हम, याद है आपको पहली संख्या, तो यहाँ पर पहली संख्या बारह आनी चाहिए, तो ये गलत हो गया, मतलब पहला ऑप्शन गलत। अगर मैं दस रखूँ तो मल्टीप्लाई तीन करूँ और प्लस तीन करूँ, दस त्रिक का तीस, तीस में तीन जोड़ देंगे तैंतीस, आना चाहिए बारह, ये भी गलत हो गया। अगर मैं तीन रखूं, मल्टीप्लाई तीन करना है और प्लस का तीन करना है, तो तीन त्रिक का नौ, नौ में तीन जोड़ देंगे तो बारह, इस बार बारह आ गया। तो दूसरी संख्या आपको कौन सी रखनी है भाई, तीन रखनी है। समझ में आ गई बात। इस प्रश्न में अब किसी को कोई समस्या नहीं होगी, लेकिन नब्बे परसेंट नहीं कर पाए होंगे, ये बात मुझे अभी भी पता है। इस प्रश्न को नब्बे परसेंट बच्चे नहीं कर पाए होंगे, जिन्होंने कर लिया अच्छी बात है, लेकिन प्रश्न कितना बढ़िया था ये आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है छः है, दस है, नौ है, क्वेश्चन मार्क है। भाई छः दस नौ क्वेश्चन मार्क, ये प्रश्न भी बहुत अच्छा है। इस प्रश्न को भी बहुत बच्चे नहीं कर पाएंगे, बहुत बच्चे नहीं कर पाएंगे, मैं आपको बता रहा हूँ नहीं कर पाएंगे। जो बच्चों को ऐसा लगता है कि मैं ये प्रश्न को कर लूँगा, भाई कर लेंगे तो आप कमेंट में आंसर बताइए मुझसे पहले करके, नहीं कर पाएंगे उनके लिए मैं आपको बता रहा हूँ क्या तरीका है इस प्रश्न को। मैं तो घुमा फिरा के बात नहीं करता, जो सही सॉल्यूशन होता है बिल्कुल वही लेकर के आता हूँ। इस छः के कीजिए फैक्टर, तो छः के फैक्टर आप क्या कर सकते हैं, दो गुने तीन। अब दस है तो दस के भी फैक्टर कीजिए, दस के फैक्टर आप क्या कर सकते हैं, दो गुने पाँच। अब इस नौ के फैक्टर आप क्या कर सकते हैं, तीन गुने तीन। तो यहाँ पर कौन सी संख्या रखी जाएगी कि उसके फैक्टर इन्हीं फैक्टर के आधार पर आए। इन्हीं फैक्टर का आधार का मतलब मैं आपको बता दूं, पहली संख्या सेम है, यहाँ भी दो है यहाँ भी दो, तो यहाँ तीन है तो यहाँ भी पहली संख्या तीन आएगी। ठीक है, यहाँ पर मल्टीप्लाई तीन से किया, यहाँ पर पाँच थे तो यहाँ पर तीन से किया तो यहाँ पर पाँच से करेंगे। क्लियर है, कर दो भाई, तीन पच्चीस पंद्रह आएगा पंद्रह कहाँ पर है? पंद्रह सी ऑप्शन में है, बिल्कुल सही आंसर हो गया। बताइए इस प्रश्न में ऐसा क्या था जो नहीं कर पाते? मैं पहले ही कह रहा हूँ, प्रश्न जब कर देते हैं हम तब इजी लगता है, उससे पहले कठिन लगता है, ऐसा लगता नहीं कर पाएंगे, लेकिन अभी आपको बहुत ईजी लगने लगा। ठीक है, हमारा तरीका यही रहता है, कितना भी कठिन से कठिन प्रश्न हो वो आपको ईजी तरीके से बताया जाए, जिससे कि ज़िंदगी भर के लिए प्रश्न आपको याद हो जाए। क्लियर है? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है छः से बनाइए अठारह, छः से अठारह बना लिया तो चार से भी बना लेंगे आप। अब छः से अठारह आप कैसे बनाएं? अगर आप छः का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे तो अठारह, तो यहाँ पर भी अगर आप चार का मल्टीप्लाई तीन से करेंगे तो चार त्रिक का बारह, बारह ऑप्शन में नहीं है। ठीक है, बारह ऑप्शन में नहीं है। लेकिन एक तरीका और हो सकता है कि मैंने छः का जो मल्टीप्लाई किया है तीन से छः के आधे से किया है, तो मैं चार के आधे से मल्टीप्लाई कर दूँ, मतलब दो से कर दूँ, चार का आधा दो, तो चार दूने का आठ हो जाएगा, आठ सी ऑप्शन में दे रखा है, ये सही हो गया। इस तरीके से प्रश्न के बारे में सोचिए बिल्कुल जल्दी से। क्या मैंने छः का मल्टीप्लाई तीन से किया, मतलब छः के आधे से किया, छः का हाफ। और दूसरा तरीका क्या होता है प्रश्न को सॉल्व करने का, देखिए मैं आपको बता दूं कि हमारे पास छः था, अगर मैं छः का स्क्वायर करूं और उसे दो से डिवाइड कर दूं तो छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस को दो से डिवाइड करें तो अठारह मिल जाएगा ये वाला। उसी तरीके से मैं यहाँ पर चार का स्क्वायर करूँ और दो से डिवाइड, तो चार का स्क्वायर सोलह, सोलह को दो से डिवाइड कर दूंगा तो आठ, तब भी आंसर आठ आया। तो मैंने क्या बताया, मैं दोनों तरीके बताऊंगा आपको, क्योंकि मेरा फ़र्ज़ है मैं आपको जितने तरीके हों सब बताऊं, लेकिन आपके दिमाग में जो जल्दी पहले आ जाए एग्जाम के समय में, आप फटाफट प्रश्न को लगा दीजिए। ठीक है, जितना जल्दी लग जाएंगे उतना ही समय आपका एग्जाम में बच जाएगा। तो उम्मीद करूंगा कि सभी प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए, किसी भी प्रश्न में कोई भी समस्या आपको नहीं होने वाली। ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।